हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? होप सो बहुत अच्छे हैं, तैयारी चल रही होगी। हाँ जी, आइए आज की वीडियो में आप लोगों को फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट के चैप्टर का रिवीजन कराऊंगा। ये जो चैप्टर है ना, इसमें आपके तीन I S I F R S cover है, I S 32, IFRS 9 and IFRS 7। अगर मैं फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट के चैप्टर की बात करूं तो इसकी इन्वॉल्वमेंट ना बड़े सारे अदर आपके I S और I F R S में रहती है। अगर मैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट की बात करूं तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट का एक major part sir in I S I F R S से बिलोंग करता है, मींस फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट से बिलोंग करता है। अगर मैं कंटेंट की बात करूं तो sir one of the biggest आपका I S I F R S है फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट, लेकिन आपके जो सिलेबस में कंटेंट दे रखा है ना, बड़ा लिमिटेड कंटेंट दे रखा है, लेकिन उसके बाद भी ना कई स्टूडेंट को ना इस चैप्टर से डर लगता है, उनको लगता है चैप्टर टफ है। मैं आपको बता दूं कि चैप्टर बहुत ही ज्यादा आसान है, बस आपको इस चैप्टर के का जो बेस है ना उसको अंडरस्टैंड करना है। एसएफएस के जब आप क्वेश्चन करते हैं या सीएफएस के क्वेश्चन करते हैं तो सर उन चैप्टरों में आपके रेशो का चैप्टर है उनमें ना इस चैप्टर की एक मेजर इन्वॉल्वमेंट रहती है। एसएफएस में तो सर कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं आता जिसमें इस चैप्टर की इन्वॉल्वमेंट नहीं रहती। आइए शुरू कर लेते हैं। चैप्टर का नाम क्या है? Financial instrument. देखिए फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है जो एक पार्टी के लिए फाइनेंशियल असेट होता है, दूसरी पार्टी के लिए आइदर फाइनेंशियल लायबिलिटी या इक्विटी होता है। एक कंपनी ने क्या किया, डिबेंचर इश्यू कर दी है, क्या ये फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है? सर हमें पहले चेक करना पड़ेगा कि क्या एक पार्टी के लिए फाइनेंशियल असेट है और दूसरी पार्टी के लिए आइदर फाइनेंशियल लायबिलिटी या इक्विटी है। अगर कंपनी ने डिबेंचर इशू कर दी है तो जो डिबेंचर का होल्डर होगा सर पहले उसके पॉइंट ऑफ चेक करते हैं कि क्या उसके लिए फाइनेंशियल असेट है। देखिए फाइनेंशियल असेट का मतलब होता है या तो आपके पास कैश बैलेंस है। अब कैश बैलेंस को फाइनेंशियल असेट में क्यों इंक्लूड किया गया इसके ऊपर मैं अलग से चर्चा करूंगा, अलग से डिस्कस करूंगा, ठीक जी सर। आपके पास किसी दूसरी कंपनी की इक्विटी शेयर है या आपके पास कॉन्ट्रेक्चुअल राइट टू रिसीव है क्या कैश या another financial asset from another entity, ठीक जी सर। या आपके पास कॉन्ट्रेक्चुअल राइट है किस बात के सर, आप ना एक्सचेंज करेंगे, जो आपके पास फाइनेंशियल असेट या लायबिलिटी है उसको एक्सचेंज करने कॉन्ट्रेक्चुअल राइट है, और जब आप उसे एक्सचेंज करेंगे ना तो वो आपके फेवर में जाएगा। आइए थोड़ा सा डेफिनेशन को डिटेल में डिस्कस करते हैं। देखिए अगर मान लो एक कंपनी ने डिबेंचर इशू कर दिए और जिसने डिबेंचर ली वो डिबेंचर का होल्डर हो गया, क्या डिबेंचर होल्डर के लिए डिबेंचर सर फाइनेंशियल असेट है? चेक करते हैं। क्या कैश बैलेंस है? नहीं। क्या किसी दूसरी कंपनी की इक्विटी शेयर है? नहीं। लेकिन सर उसके पास कॉन्ट्रेक्चुअल राइट टू रिसीव क्या है? कैश है। और अगर कन्वर्टेबल डिबेंचर है तो सर उसके पास क्या है? Contractual right to receive another financial asset है, क्योंकि उसे सर क्या होगा, मैच्योरिटी डेट पे ना आपके इक्विटी शेयर मिल जाएंगे कंपनी के, ठीक जी सर। देखिए क्या होता है, कैश जो है ना, कैश वो सर ना एक्चुअली ट्रांजैक्शन का माध्यम है, आपका मीडियम ऑफ ट्रांजैक्शन है, इसलिए सर कैश को फाइनेंशियल असेट में स्पेशली इंक्लूड किया गया है। और मैं आपको बता दूं कैश का मतलब सर यहाँ पे क्या, कैश इन हैंड भी है और आपका बैंक बैलेंस भी है, क्योंकि सर ये आपका मीडियम ऑफ ट्रांजैक्शन है, ठीक जी सर।
अब अगर एक कंपनी डिबेंचर इशू कर दी तो एक पार्टी के लिए फाइनेंशियल असेट होगी, ठीक। दूसरी पार्टी के लिए क्या होना चाहिए, आइदर फाइनेंशियल लायबिलिटी और इक्विटी। फाइनेंशियल लायबिलिटी का मतलब क्या है, एंटिटी के ऊपर कॉन्ट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशन है। किस बात की कॉन्ट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशन है, उसे ना क्या करना पड़ेगा सर, ऑब्लिगेशन को सेटल करने के लिए तो कैश की डिलीवरी करनी पड़ेगी या अनदर फाइनेंशियल असेट की डिलीवरी करनी पड़ेगी, या उसके ऊपर कॉन्ट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशन है, उसके पास पहले से एक फाइनेंशियल असेट या लायबिलिटी है, वो उसे एक्सचेंज करेगी और एक्सचेंज करना उसके लिए क्या सर, अनफेवर में है। इक्विटी का मतलब होता है sir residual interest in the asset of the entity after reduction of the liability, ठीक जी सर। देखिए अगर एक कंपनी डिबेंचर इशू कर दी तो एक पार्टी के लिए फाइनेंशियल असेट है, क्यों, क्योंकि उसके पास contractual right to receive cash है। और सर एक पार्टी के लिए सर क्या फाइनेंशियल लायबिलिटी, क्योंकि उसके पास सर उसके ऊपर क्या है, contractual obligation to deliver cash है, ठीक जी सर। बात सुनिए ध्यान से ना, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट की डेफिनेशन होगी, हाँ जी, financial asset, financial liability and equity. देखिए फाइनेंशियल असेट क्या है, is any asset that is cash, आपके पास कैश बैलेंस है, अनदर कंपनी के इक्विटी इंस्ट्रूमेंट है, contractual right to receive cash है और another financial asset from another entity, ठीक जी sir. To exchange financial asset और फाइनेंशियल लायबिलिटी, जैसे मान लो सर अपने पास ना क्या है, एक कंपनी के कन्वर्टेबल डिबेंचर है, ठीक। अब मैं उन्हें सर एक्सचेंज करके क्या करूंगा, इक्विटी शेयर लूंगा, और इक्विटी शेयर में कन्वर्जन कराना सर मेरे लिए फेवरेबल है, तो सर क्या बन जाएगा, फाइनेंशियल असेट बन जाएगी, ठीक जी sir. Financial liability is any liability that is एक कॉन्ट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशन है कैश डिलीवर करने की या another financial asset of another entity, ठीक जी सर, टू अनदर एंटिटी, या सर किसी फाइनेंशियल असेट या लायबिलिटी जो ऑलरेडी आपके पास है उसे एक्सचेंज आप करेंगे तो एक्सचेंज करना आपके लिए क्या है, अनफेवर में, ठीक जी सर। इक्विटी इंस्ट्रूमेंट का मतलब क्या है, इक्विटी इंस्ट्रूमेंट का मतलब है सर असेट में एंटिटी का रेजिडुअल इंटरेस्ट, ठीक जी सर। बात सुनिए ध्यान से ना, कुछ एग्जांपल डिस्कस कर लेते हैं। सर आपने क्या किया, आपने ना मेरी क्लासेस के लिए एडवांस में पेमेंट कर दी, ठीक जी सर। तो क्या आपके लिए फाइनेंशियल असेट मेरे लिए फाइनेंशियल लायबिलिटी चेक करते हैं। क्या आपके पास contractual right to receive cash है? नहीं सर। अनदर फाइनेंशियल असेट है? नहीं सर। क्या सर कैश बैलेंस है अनदर कंपनी के इक्विटी शेयर है? नहीं सर। क्या मेरे ऊपर कॉन्ट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशन है टू डिलीवर कैश? नहीं सर। मैं तो क्लासेस आपको क्या करूंगा, रेंडर करूंगा और आप क्लासेस रिसीव करेंगे, तो सर ये आपका फाइनेंशियल लायबिलिटी मेरे लिए नहीं है और फाइनेंशियल असेट आपके लिए नहीं, ठीक जी सर। सर मैंने क्या किया, एडवांस दे दिया गुड्स परचेज करने के लिए, तो मेरे पास गुड्स आएंगे सर, तो ये सर फाइनेंशियल असेट मेरे लिए नहीं है और जिस पार्टी ने एडवांस लिया उसके लिए फाइनेंशियल लायबिलिटी नहीं, ठीक जी सर। बात सुना सर, मैंने क्या किया, मैंने ना इंश्योरेंस प्रीमियम पे कर दिया, तो अगर मैं इंश्योरेंस प्रीमियम पे कर रहा हूं तो सर मैंने क्या किया है, इंश्योरेंस सर्विस लेने के लिए एडवांस पेमेंट किया, तो मेरे को सर सर्विस मिलेगी, सर यहाँ पे कैश नहीं मिलेगा, अनदर फाइनेंशियल असेट नहीं मिलेगी, तो मेरे लिए फाइनेंशियल असेट नहीं है। मैंने टू मंथ्स के क्रेडिट पे गुड्स बेच दिए, अब मेरे पास कॉन्ट्रेक्चुअल राइट टू रिसीव क्या है, कैश है, तो सर मेरे लिए क्या बन जाएगा, फाइनेंशियल असेट बन जाएगी, ठीक जी सर। क्या प्रेफरेंस शेयर जो है वो आपके लिए शेयर कैपिटल है या सर वो आपके लिए फाइनेंशियल लायबिलिटी है। देखिए अगर रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, पैसा वापस करना पड़ेगा, तो कॉन्ट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशन टू डिलीवर कैश है, फाइनेंशियल लायबिलिटी बन गई, ठीक जी सर। सर मेरे पास ना प्रेफरेंस शेयर, मैंने प्रेफरेंस शेयर इशू कर रखे हैं, लेकिन वो इररिडीमेबल है। अगर वो इररिडीमेबल है तो सर उस केस में जो डिविडेंड है वो मेरे को मैंडेटरी पे करना पड़ेगा, तो मेरे लिए सर फाइनेंशियल लायबिलिटी बन जाएगी उतना पार्ट, और बाकी सर इक्विटी बन जाएगा। सर मान लो मैंने क्या किया, प्रेफरेंस शेयर इशू किए और प्रेफरेंस शेयर होल्डर को ना जो डिविडेंड मैंने पे करना वो मेरी मर्जी के ऊपर डिपेंड करेगा। मैंने एग्रीमेंट ऐसे कर लिया कि अगर मैं इक्विटी वालों को डिविडेंड दूंगा तो प्रेफरेंस वालों को भी डिविडेंड दूंगा, ठीक। तो सर यहाँ पे मेरे ऊपर कोई कॉन्ट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशन नहीं, इसलिए सर ये फाइनेंशियल लायबिलिटी नहीं है। सर अगर मैं इनकम टैक्स लायबिलिटी की बात करूं तो सर ये लीगल लायबिलिटी होती है, कॉन्ट्रेक्चुअल लायबिलिटी नहीं होती, कॉन्ट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशन नहीं होती, इसलिए सर वो फाइनेंशियल लायबिलिटी नहीं है। अगर मैंने एडवांस टैक्स जमा करा दिया सर तो सर ये मेरे लिए फाइनेंशियल असेट नहीं है। मैं आपको बता दूं टैक्स जमा कराना सर मेरे लिए लीगल ऑब्लिगेशन है, ठीक जी सर, और legal obligation sir financial liability नहीं होती। सर कॉन्ट्रेक्चुअल राइट या कॉन्ट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशन होनी चाहिए to qualify the definition of financial asset and financial liability, ठीक जी सर। चलिए चैप्टर का नाम क्या है सर, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट। एक पार्टी के लिए क्या है आइदर फाइनेंशियल असेट, दूसरी पार्टी के लिए क्या है आइदर फाइनेंशियल लायबिलिटी और इक्विटी। अब बात करते हैं फाइनेंशियल असेट की। देखिए फाइनेंशियल असेट की अकाउंटिंग आप कैसे करेंगे, इसके लिए हमें पहले क्या करना पड़ेगा, फाइनेंशियल असेट को क्लासीफाई करना पड़ेगा। सर क्लासीफाई कैसे करेंगे, देखिए कहता है फाइनेंशियल असेट जो है ना सर आप उसे क्या करेंगे, क्लासीफाई करेंगे, या तो आपके लिए डेट इंस्ट्रूमेंट बनेगा या इक्विटी इंस्ट्रूमेंट बनेगा या आपके लिए डेरिवेटिव बनेगा। सर कब डेट बनेगा, कब इक्विटी बनेगा, कब डेरिवेटिव बनेगा। देखिए <clears throat> मेरे पास सर फाइनेंशियल असेट है, अगर इशू करने वाले के लिए वो लायबिलिटी है, मान लो आपने डिबेंचर इशू कर दिया, मैंने डिबेंचर में सब्सक्राइब कर दिया, तो आपके लिए सर क्या लायबिलिटी है, तो मेरे लिए डेट इंस्ट्रूमेंट बन जाएगा। अगर इशू करने वाले के लिए इक्विटी, तो सर मेरे लिए क्या बनेगा, इक्विटी इंस्ट्रूमेंट बनेगा। और अगर सर मेरा ऑब्जेक्टिव क्या है, हेल्ड फॉर ट्रेडिंग है, मतलब फाइनेंशियल असेट को लेकर सर मेरा ऑब्जेक्टिव क्या है, हेल्ड फॉर ट्रेडिंग है, तो इररिस्पेक्टिव ऑफ कि सर इशू करने वाले के लिए लायबिलिटी है इक्विटी है, तो सर मेरे लिए क्या बन जाएगा, डेरिवेटिव बन जाएगा, हेल्ड फॉर ट्रेडिंग, ठीक जी सर। <clears throat> एक बात और सर, अगर इशू करने वाले के लिए इक्विटी है तो सर मेरे लिए वो इक्विटी इंस्ट्रूमेंट बनेगा, इसकी कुछ एक्सेप्शन है, हालांकि वो एक्सेप्शन आपके सिलेबस में कवर नहीं है। तो सबसे पहले सर मेरे को क्या करना पड़ेगा, फाइनेंशियल एसेट को क्लासीफाई करना पड़ेगा, आइदर डेट इंस्ट्रूमेंट और इक्विटी इंस्ट्रूमेंट और सर आपका डेरिवेटिव। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं, बड़े ध्यान से मेरी बात सुनेंगे। देखिए क्या होता है सर, एक कंपनी है, ठीक जी सर, वो ना रूटीन में पैसे कमाती है सर। जैसे यहाँ पे उसने क्या किया होगा, सेल ऑफ गुड्स या सर्विस की होगी, कुछ खर्चे किए होंगे तो कुछ पैसा बच गया होगा उसके पास, ठीक जी सर। अब उस पैसे ने अ, मतलब एंटिटी ने क्या किया सर, उस पैसे को इन्वेस्ट कर दिया। अगर एंटिटी ने उस पैसे को इन्वेस्ट कर दिया तो उस इन्वेस्टमेंट का ऑब्जेक्टिव क्या है सर? ऑब्जेक्टिव मतलब देखिए बेटा, बड़े सिंपल समझेंगे इस बात को ना, बड़े सिंपल शब्दों में समझेंगे। एक आम आदमी ना, मान लो एक नौकरी करता है एक आदमी, ठीक है, जॉब करता है, तो सर वो अपनी सैलरी को लेकर प्लान करता है कि मैं कुछ पैसे इसमें से यूज करूंगा खर्चों के लिए, कुछ पैसे मैं इन्वेस्ट कर दूंगा, और क्योंकि मेरे को ना हर तीन महीने के बाद ना बच्चों को स्कूल की फी पे करनी पड़ती है क्वार्टरली, तो मैं क्या करूंगा इस पैसे को क्वार्टरली फी भरने के लिए यूज कर लूंगा, ठीक जी सर। कुछ पैसे सर उसने क्या किया, इन्वेस्ट कर दिए। उसका ऑब्जेक्टिव क्या है कि 10 साल के बाद वो घर खरीदेगा और जब घर खरीदेगा इस पैसे को यूज कर लेगा, ठीक। ऐसे ही सर जो कंपनियां होती है ना वो भी क्या करती है सर, जब पैसा इन्वेस्ट करती है तो उसके पीछे एक ऑब्जेक्टिव होता है। उसके पीछे क्या होता है, ऑब्जेक्टिव होता है। सर वो ऑब्जेक्टिव कैसे हो सकता है? सर वो ऑब्जेक्टिव हो सकता है जैसे मान लो आपने किसी कंपनी के डिबेंचर ले लिए, ठीक, तो ऑब्जेक्टिव हो सकता है उसको लॉन्ग टर्म हेल्ड करना। सर आपने क्या किया, किसी कंपनी की इक्विटी शेयर ले लिया, ऑब्जेक्टिव हो सकता है सर उसको ट्रेडिंग करना, ठीक जी सर। तो सबसे पहले सर क्या होता है, जब भी हम लोग फाइनेंशियल असेट की अकाउंटिंग की बात करेंगे तो हम लोग पहले क्या करेंगे सर, उसे क्लासीफाई करेंगे। कैसे क्लासीफाई होगा, या तो डेट के रूप में या इक्विटी के रूप में या डेरिवेटिव के रूप में, ठीक जी सर। अच्छा, अगर फाइनेंशियल असेट डेट इंस्ट्रूमेंट है तो सर उसको लेके अपना ऑब्जेक्टिव क्या है? सर उसको लेके अपना ऑब्जेक्टिव हो सकता है उसे लॉन्ग टर्म हेल्ड करना, ठीक है, उसे सर लॉन्ग टर्म हेल्ड करना, या सर उससे ट्रेडिंग के लिए यूज करना, मतलब ट्रेडिंग करना उससे, ठीक जी सर। देखिए कहता है अगर फाइनेंशियल असेट आपके पास डेट इंस्ट्रूमेंट है तो सबसे पहले चेक कीजिए कि आपका ऑब्जेक्टिव क्या है। सर हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है सर, इसको हम बोलते हैं बिजनेस मॉडल। क्या बोलते हैं? बिजनेस मॉडल, ठीक जी सर। अब सर क्या हुआ, मैंने एक कंपनी के डिबेंचर ले लिए, मेरा ऑब्जेक्टिव पता क्या है, उन डिबेंचर को मैं हेल्ड करूंगा टिल मैच्योरिटी और सर रिसीव करूंगा कॉन्ट्रेक्चुअल कैश फ्लो प्रिंसिपल के रूप में और इंटरेस्ट के रूप में। तो मैं पता क्या करूंगा सर, एमोर्टाइजेशन कॉस्ट मेथड लगाऊंगा। सर मैंने क्या किया, एक कंपनी के डिबेंचर लिए, मेरा ऑब्जेक्टिव क्या है, प्रिंसिपल के रूप में उसे रिसीव करना, इंटरेस्ट के रूप में रिसीव करना कॉन्ट्रेक्चुअल कैश फ्लो को, लेकिन अगर पैसे की नीड हुई तो मैं इसको बेच दूंगा। तो सर उस केस में मैं क्या करूंगा sir, fair value through other comprehensive income method लगाऊंगा, ठीक जी सर। बेटा मेरी बात समझिए ध्यान से ना, क्या होता है इस चैप्टर में दिक्कत पता कहाँ होती है, इस चैप्टर में दिक्कत यहाँ होती है कि इसमें कंटेंट बहुत सारा और बच्चे रट्टा कर मार लेते हैं, रट, रटने लग जाते हैं कि अच्छा ये पॉइंट ऐसे होगा, ये पॉइंट ऐसे होगा। अगर आप कॉन्सेप्चुअल समझोगे ना, इससे आसान कोई चैप्टर है ही नहीं। देखिए एक आम आदमी जब अपनी अर्निंग को लेके सर उसके उसमें से सेविंग करता है तो उसके लिए उसका एक ऑब्जेक्टिव होता है। ऐसे ही सर कंपनी का भी ऑब्जेक्टिव होता है, एंटिटी का ऑब्जेक्टिव होता है, तो सर उसका बिजनेस मॉडल कहलाता है, ठीक जी सर। सर जब भी हम लोग क्या करेंगे, फाइनेंशियल असेट की अकाउंटिंग करेंगे तो अकाउंटिंग से पहले सर क्या करेंगे, उसे क्लासीफाई करेंगे, ठीक जी सर। क्लासीफाई करने में सर अगर वो डेट इंस्ट्रूमेंट है तो सर हमें उसको क्या करना, मेजर करने के लिए सर तीन मेथड है, लेकिन कौन सा मेथड लगेगा सर ये डिपेंड करेगा मेरे बिजनेस मॉडल का ऑब्जेक्टिव क्या है, मेरे कॉन्ट्रेक्चुअल कैश फ्लो को लेकर ऑब्जेक्टिव क्या है, ठीक जी सर। अगर मेरा ऑब्जेक्टिव सर प्रिंसिपल रिसीव करना, इंटरेस्ट रिसीव करना और मैच्योरिटी तक हेल्ड करना, तो एमोर्टाइजेशन कॉस्ट मेथड लगेगा। मेरा ऑब्जेक्टिव सर प्रिंसिपल रिसीव करना, इंटरेस्ट रिसीव करना और पैसे की नीड हुई तो मैं उसे बेच दूंगा सर, उस केस में सर कौन सा मेथड लगेगा, एट एफ मतलब fair value through other comprehensive income, ठीक सर। दो मेथड है, एमोर्टाइजेशन कॉस्ट मेथड या फिर आपका एफईटीओसी मेथड, इनमें से कोई मेथड नहीं लग रहा क्योंकि कंडीशन फुलफिल नहीं हो पा रही, या मेरा ऑब्जेक्टिव हेल्ड फॉर ट्रेडिंग, तो सर उस केस में मैं क्या करूंगा sir, fair value through P and L account method लगाऊंगा, ठीक जी सर। देखिए सबसे पहले सर आप क्या करेंगे, फाइनेंशियल असेट को क्लासीफाई करेंगे, फिर अगर वो डेट इंस्ट्रूमेंट है, अब मैं बात कर रहा हूं सर किसके, डेट इंस्ट्रूमेंट की, अगर वो डेट इंस्ट्रूमेंट है तो सर उस केस में कौन सा मेथड लगेगा सर, मेजरमेंट कैसे करेंगे, कहता है सर डिपेंड करेगा आपका ऑब्जेक्टिव क्या है, आपका बिजनेस मॉडल क्या है, आपका कॉन्ट्रेक्चुअल कैश फ्लो को लेकर ऑब्जेक्टिव क्या है। तो एमोर्टाइजेशन कॉस्ट मेथड लग सकता है, at at fair value through other comprehensive income method लग सकता है, at fair value through P and L account method लग सकता है, ठीक जी सर। मेरी बात सुनिए ध्यान से ना, एक प्यारा सा पॉइंट आपके साथ पहले डिस्कस करूंगा, फिर इनकी अकाउंटिंग के बारे में बात करूंगा। देखिए मिस्टर ए ने क्या किया सर, घर ले लिया रहने के लिए, ठीक, उसने परचेज कर लिया। उसने सर जो घर लिया था ना वो वन मिलियन डॉलर का लिया था। अब सर उस घर की वैल्यू बढ़ के ना वन पॉइंट टू मिलियन हो गई है, लेकिन मिस्टर ए का ऑब्जेक्टिव उस घर में रहना, उसे बेचना नहीं है। तो सर क्या उसके ऊपर इंपैक्ट पड़ेगा इस बात का? नहीं सर। अच्छा, मिस्टर ए ने सर क्या किया, घर परचेज किया और उसका ऑब्जेक्टिव क्या सर, उस घर में रहना, और उसे नियर फ्यूचर में वो नहीं बेचेगा, ठीक जी सर। अब सर उसकी वैल्यू गिर गई है, मान लो पॉइंट सेवन मिलियन डॉलर हो गई है, तो क्या उसके ऊपर इंपैक्ट पड़ेगा? नहीं। क्यों? क्योंकि उसका अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव क्या है सर, उस घर में रहना, ठीक जी sir. On the same tunic sir मेरी बात सुनिए, अगर मैं किसी फाइनेंशियल डेट इंस्ट्रूमेंट को सर होल्ड करता हूँ टिल मैच्योरिटी, टिल मैच्योरिटी, तो सर अगर उसकी फेयर वैल्यू में कोई चेंज भी आएगा तो मेरे ऊपर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि मैच्योरिटी में सर जो अमाउंट है वो फिक्स मिलेगा। एक बात और मैं आपको बता दूं, किसी भी इंस्ट्रूमेंट की ना मैच्योरिटी में जो अमाउंट होता है ना सर, उसकी फेयर वैल्यू मैच्योरिटी पे सेम उस अमाउंट के बराबर होती है, ठीक जी सर। चलिए अकाउंटिंग की बात करते हैं। देखिए फाइनेंशियल असेट को सबसे पहले आप क्या करेंगे सर, क्लासीफाई करेंगे, ठीक जी सर। अगर वो डेट इंस्ट्रूमेंट है तो उसको मेजर कैसे करेंगे सर, तीन मेथड है, amortisation cost method, FET OCI method, FET PL method, ठीक जी सर। आइए बात करते हैं सबसे पहले सर इनिशियली कैसे रिकॉर्ड करेंगे, कहता है फेयर वैल्यू पे, फेयर वैल्यू पे और फेयर वैल्यू पे, ठीक जी सर। अच्छा, कहता है अगर कोई ट्रांजेक्शन कॉस्ट इनकर्ड हुई है, एमोर्टाइजेशन कॉस्ट मेथड में सर कैपिटलाइज कर देंगे, एफईटी ओसीआई मेथड में कैपिटलाइज कर देंगे, एफईटी पीएल मेथड में सर उसे हम क्या करेंगे, पीएनएल अकाउंट में चार्ज कर देंगे, ठीक जी सर। सब्सिक्वेंटली कैसे मेजर करेंगे सर, सब्सिक्वेंटली मेजरमेंट से पहले बता देता हूँ। इंटरेस्ट इनकम सर ईआईआर के बेस पे, इंटरेस्ट इनकम ईआईआर के बेस पे सर यहाँ पे क्या होता है, इंटरेस्ट इनकम ना डिफरेंस जो भी आता है उसे हम पीएनएल अकाउंट पे एज इनकम लेके चले जाते हैं, ठीक जी sir. Sir interest income EIR के बेस पे कैलकुलेट करेंगे और उसे पीएनएल अकाउंट में लेके जाएंगे। सर इंटरेस्ट इनकम को ईआईआर के बेस पे कैलकुलेट करेंगे, उसे पीएनएल अकाउंट में लेके जाएंगे। सर इंटरेस्ट इनकम पीएनएल अकाउंट में जाएगी, ठीक जी सर। सर सब्सिक्वेंटली कैसे मेजर करेंगे, at amortisation cost. Amortisation cost कैसे निकलेगी sir, opening balance plus sir EIR के हिसाब से जो भी आपका इंटरेस्ट है, ठीक जी सर। बल्कि ऐसे बोलता हूँ, देखिए इनिशियली फेयर वैल्यू पे थोड़ा और डिटेल में बताता हूँ। इनिशियली फेयर वैल्यू पे ट्रांजैक्शन कॉस्ट को आप कैपिटलाइज कर देंगे, ईआईआर के बेस पर सर जो इंटरेस्ट है उसे सर आप क्या करेंगे, ऐड कर देंगे, और जो contractual cash flow sir interest के रूप में आपको रिसीव हुआ है, जो कॉन्ट्रेक्चुअल कैश फ्लो मतलब जो आपने एग्रीमेंट के तहत पैसा रिसीव किया उसे हम क्या करेंगे, माइनस कर देंगे, तो क्लोजिंग बैलेंस आ जाएगा। अगले साल सर वो ओपनिंग बैलेंस बनेगा, उसमें इंटरेस्ट एक्सपेंसेस क्या करेंगे सर हम लोग, जो फाइनेंस कॉस्ट इंटरेस्ट इनकम जो है, क्योंकि मेरे लिए फाइनेंशियल असेट है ना सर, जो इंटरेस्ट का अमाउंट है वो ऐड कर देंगे, और जो sir contractual cash flow receive करेंगे उसे माइनस कर देंगे, तो क्लोजिंग बैलेंस आ जाएगा। ये जो बैलेंस है सर इसे हम एमोर्टाइज कॉस्ट बोलेंगे, ठीक। तो सब्सिक्वेंटली सर कैसे मेजर करेंगे, एमोर्टाइज कॉस्ट पे डिफरेंस आने की बात ही नहीं, ठीक, क्योंकि डिफरेंस सर इंटरेस्ट आपने इनकम के रूप में रिकॉर्ड कर लिया होगा और इंटरेस्ट रिसीव रिकॉर्ड कर लिया होगा, ठीक जी सर। यहाँ पे सर हम लोग क्या करेंगे सर, सब्सिक्वेंटली फेयर वैल्यू पे मेजर करेंगे, यहाँ पे सर सब्सिक्वेंटली क्या करेंगे, फेयर वैल्यू पे मेजर करेंगे। अब सब्सिक्वेंटली सर जब यहाँ पे हम फेयर वैल्यू मेजर करेंगे डिफरेंस कहाँ जाएगा सर, ओसीआई में, और सर यहाँ पे सब्सिक्वेंटली हम मेजर करेंगे इस पे फेयर वैल्यू पे डिफरेंस कहाँ जाएगा सर, पीएनएल अकाउंट में, ठीक जी सर। चलिए हमने financial asset debt instrument sir जो है एमोर्टाइजेशन कॉस्ट मेथड में उसे बेच दिया, डिफरेंस सर पीएनएल अकाउंट में, यहाँ डिफरेंस सर कहाँ आएगा, अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम में, यहाँ डिफरेंस पीएनएल में, ठीक जी sir. Sir other comprehensive income के दो पार्ट होते हैं, एक वो पार्ट होता है सर जो एक दिन पीएनएल अकाउंट में जाएगा और एक वो पार्ट होता है जो एक दिन पीएनएल अकाउंट में नहीं जाएगा। सर अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम का वो पार्ट जो एक दिन पीएनएल अकाउंट में चला जाएगा उसे हम बोलते हैं रिसाइकलिंग, ठीक। अगर financial asset sir debt instrument है और हमने उसे मेजर कर रखा है एट एफईटी ओसीआई पे, तो सर उस केस में सर जो आपका ओसीआई का बैलेंस है वो पीएनएल अकाउंट में चला जाएगा, ठीक जी सर। चलिए देखिए बात समझिए ध्यान से ना, चैप्टर ना बड़ा इंटरलिंक है, मैं इस चैप्टर में ना कई बार स्टार्टिंग से आऊंगा। देखिए चैप्टर का नाम क्या है, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट। एक पार्टी के लिए क्या फाइनेंशियल एसेट, दूसरी पार्टी के लिए क्या है आइदर फाइनेंशियल लायबिलिटी और इक्विटी, ठीक जी सर। अब जिसके लिए सर फाइनेंशियल एसेट है उसके लिए डेट बन सकता है। कैसे डेट बनेगा, अगर इशू करने वाले की लायबिलिटी है तो उसके लिए सर डेट बनेगा, उसके लिए इक्विटी बन सकता है अगर इशू करने वाले के लिए इक्विटी, ठीक जी सर। अच्छा हमने डेट इंस्ट्रूमेंट डिस्कस कर लिया, बात करते हैं इक्विटी की। देखिए सर फाइनेंशियल एसेट ना डेट इंस्ट्रूमेंट में और इक्विटी में डिफरेंस समझिए। देखिए डेट में क्या होता है सर, आपके पास कॉन्ट्रेक्चुअल कैश फ्लो रिसीव होते हैं, बिल्कुल सही, ठीक है सर। इक्विटी में सर कोई कॉन्ट्रेक्चुअल कैश फ्लो रिसीव नहीं होते हैं सर। डेट की मैच्योरिटी डेट होती है, इक्विटी की कोई मैच्योरिटी डेट नहीं होती, ठीक जी सर। इसलिए सर जब यहाँ पे कॉन्ट्रेक्चुअल कैश फ्लो आपके डिटरमाइन होते हैं और मैच्योरिटी डेट पे सर आपको पैसा मिलता है, मतलब मैच्योरिटी डेट होती है, तो सर यहाँ पे एमोर्टाइजेशन कॉस्ट मेथड काम करता है। लेकिन इक्विटी के केस में financial asset debt, financial asset equity, sir equity के केस में ना सर कोई अमाउंट आपका फिक्स नहीं होता, कोई मैच्योरिटी डेट नहीं होती, इसलिए सर यहाँ पे एमोर्टाइजेशन कॉस्ट मेथड की तो बात ही नहीं आएगी, ठीक। चलिए इसलिए सर फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट ने क्या बोला है, आईएफआरएस ने, आईएफआरएस ने ये बोला है कि आप क्या करेंगे सर, बाय डिफॉल्ट इसे क्लासीफाई कर देंगे एफईटीपीएल पे। अच्छा यहाँ पे हमें कोई ऑब्जेक्टिव वगैरह चेक नहीं करना ना, बाय डिफॉल्ट सर हम क्या करेंगे उसे ना एफईटीपीएल पे मेजर कर देंगे। लेकिन अगर आप एफईटी ओसीआई पे जाना चाहो तो जा सकते हैं, क्योंकि एमोर्टाइजेशन कॉस्ट तो यहाँ पे अप्लाई हो ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि contractual cash flow sir fix है ही नहीं, ना कोई मैच्योरिटी डेट है। अगर आप एफईटी ओसीआई पे जाना चाहो तो जा सकते हैं। उस केस में आपको क्या करना, आपको ना इरिवोकेबल सिलेक्शन करना है कि हम एफईटी ओसीआई में जाना चाहते हैं, और अगर आप एफईटी ओसीआई में चले जाते हैं तो फिर दोबारा सर आप उससे बाहर नहीं आ सकते, ठीक जी सर। बात सुनिए ध्यान से ना, इन बातों को रिपीट कर देता हूं। अगर मेरे पास किसी कंपनी के इक्विटी इंस्ट्रूमेंट है तो मेरे लिए फाइनेंशियल एसेट बन गई। फाइनेंशियल एसेट इक्विटी इंस्ट्रूमेंट को मैं कैसे मेजर करूंगा, बाय डिफॉल्ट सर क्लासीफाई करूंगा एफईटीपीएल पे। लेकिन अगर मैं चाहूं तो सर अपनी अकाउंटिंग पॉलिसी बना के सर एफईटी ओसीआई में जा सकता हूं। उस केस में सर मेरे लिए इरिवोकेबल ऑप्शन है। इरिवोकेबल ऑप्शन का मतलब क्या है कि मैं हमेशा फिर एफईटी ओसीआई में रहूंगा उन इंस्ट्रूमेंट को लेकर, ठीक जी सर। चलिए अब मेजरमेंट वगैरह कैसे करेंगे, देखिए सर यहाँ पे बात कर लेते हैं एफईटी ओसीआई, यहाँ बात कर लेते हैं एफईटीपीएल, ठीक। इनिशियली सर फेयर वैल्यू पे, इनिशियली फेयर वैल्यू पे, ठीक जी सर। सर अगर कोई ट्रांजैक्शन कॉस्ट इनकर्ड किए तो कैपिटलाइज कर देंगे, मतलब सर फेयर वैल्यू में ऐड कर देंगे। सर यहाँ पे अगर हमने कोई भी ट्रांजैक्शन कॉस्ट इनकर्ड की तो उसे पीएनएल अकाउंट में लेके जाएंगे, ठीक जी सर। अच्छा सब्सिक्वेंटली सर फेयर वैल्यू पे, सब्सिक्वेंटली सर फेयर वैल्यू पे, डिफरेंस ओसीआई में, डिफरेंस सर पीएनएल में।
अगर sir financial asset equity instrument को हमने बेच दिया तो डिफरेंस ओसीआई में सर, डिफरेंस पीएनएल में, ठीक जी सर। सर ओसीआई का जो बैलेंस यहाँ पे आएगा सर, रिसाइकलिंग अलाउड नहीं होती, मतलब ओसीआई के दो बैलेंस होते हैं सर, एक वो मतलब ओसीआई के दो पार्ट होते हैं, एक वो पार्ट सर जो एक दिन पीएनएल अकाउंट में जाएगा, एक वो पार्ट जो कभी पीएनएल अकाउंट में नहीं जाएगा, वो डायरेक्ट आपका statement of change in equity में अदर इक्विटी के अंदर चला जाएगा, ठीक जी सर। कहता है अगर फाइनेंशियल असेट इक्विटी इंस्ट्रूमेंट आपके पास है, फाइनेंशियल असेट इक्विटी इंस्ट्रूमेंट है और आपने एफईटी ओसीआई मेथड लगा रखा है, तो ओसीआई का जो बैलेंस सर वो अदर इक्विटी में जाएगा, उसे आप पीएनएल अकाउंट में कभी भी नहीं भेजेंगे सर, रिसाइकलिंग यहाँ पे अलाउड नहीं है। एक बात ध्यान देना, डिविडेंड इनकम सर ऐसी इनकम होती है जो रियलाइज्ड इनकम होती है, ठीक, इसलिए सर चाहे आपने एफईटी ओसीआई मेथड अप्लाई कर रखा या एफईटीपीएल मेथड अप्लाई कर रखा, आप सर क्या करें, डिविडेंड इनकम को पीएनएल अकाउंट के अंदर लेके जाएँगे, ठीक जी सर। चलिए ये सारी बातें अपनी डिस्कस होगी। देखिए डिफॉल्ट द डिफॉल्ट क्लासिफिकेशन क्या है सर आपका एफईटीपीएल है। बात सुनिए ध्यान से, चैप्टर का नाम क्या है, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट। एक पार्टी के लिए फाइनेंशियल असेट, दूसरी पार्टी के लिए आइदर फाइनेंशियल लायबिलिटी और इक्विटी। अब जिसके लिए सर फाइनेंशियल असेट है वो सबसे पहले क्या करेगा, क्लासीफाई करेगा, या तो सर क्या बनेगा सर डेट इंस्ट्रूमेंट या इक्विटी इंस्ट्रूमेंट या डेरिवेटिव। अगर ऑब्जेक्टिव हेल्ड फॉर ट्रेडिंग है तो क्या बनेगा, डेरिवेटिव, ठीक। डेरिवेटिव बेसिकली क्या होता है सर, एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है जो तीन कंडीशन पूरी करता है। पहली कंडीशन सर उसकी वैल्यू ना किसी अंडरलाइंग आइटम की वैल्यू में चेंज की वजह से चेंज होगी, इनिशियल डेट पे सर लेस इन्वेस्टमेंट या नील इन्वेस्टमेंट की रिक्वायरमेंट होगी, ठीक, और सर सेटलमेंट जो फ्यूचर की डेट पे होगी। डेरिवेटिव सर हमेशा मेजर करते हैं एट फेयर वैल्यू, ठीक है, और जो भी डिफरेंस होता है सर फाइनल अकाउंट के अंदर लेके चले जाते हैं, ठीक। चलिए चैप्टर को फिर से आगे बढ़ाते हैं। चैप्टर का नाम क्या है सर, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट। एक पार्टी के लिए क्या फाइनेंशियल असेट, बात खत्म। दूसरी पार्टी के लिए सर क्या है, आइदर फाइनेंशियल लायबिलिटी और इक्विटी। आइए बात करते हैं पहले फाइनेंशियल लायबिलिटी के बारे में। देखिए सर जितनी भी फाइनेंशियल लायबिलिटी होती है ना सर, हमारे ऊपर कॉन्ट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशन होती है उनको सेटल करने की, या एक्सचेंज अगर हम करते हैं तो सर अपने अनफेवर में होती है। इसका सिंपल मीनिंग ये आ गया कि जो फाइनेंशियल लायबिलिटी है ना वो सर एक ना एक दिन खत्म हो जाएगी, इसलिए सर यहाँ पे ना एफईटी ओसीआई का कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता। यहाँ पे दो ही कॉन्सेप्ट होते हैं, या तो एमोटाइज कॉस्ट या फिर सर आपका फेयर वैल्यू, ठीक जी सर। बात सुनिए ध्यान से ना, मेजरमेंट ऑफ फाइनेंशियल लायबिलिटी कहता है फाइनेंशियल लायबिलिटी को हम इनिशियली कैसे मेजर करेंगे, फेयर वैल्यू पे, ठीक जी सर। ट्रांजैक्शन कॉस्ट को सर माइनस कर देंगे, मतलब सर मतलब ये है कि जैसे मान लो मैंने क्या किया, डिबेंचर इशू कर दी है सर वन लाख डॉलर के, ठीक, और सर थ्री थाउजेंड डॉलर की मेरी ट्रांजैक्शन कॉस्ट आ गई, तो मैं क्या करूँगा सर नाइन्टी सेवन थाउजेंड डॉलर के हिसाब से सर उन्हें रिकॉर्ड कर लूँगा, ठीक जी सर। इनिशियली सर किस पे मेजर करूँगा, फेयर वैल्यू पे, ट्रांजैक्शन कॉस्ट को माइनस कर दूँगा, और सर जो इंटरेस्ट का खर्चा, मेरे लिए इंटरेस्ट का खर्चा बन जाएगा क्योंकि मेरे लिए लाइबिलिटी है, तो सर उसे ईआईआर के बेस पे सर मैं रिकॉर्ड करूँगा, ठीक जी सर। अच्छा सब्सिक्वेंटली सर क्या करूँगा, एमोर्टाइजेशन कॉस्ट मेथड लगाऊँगा फाइनेंशियल लायबिलिटी के केस में। ये एक जनरल प्रोविजन है, ठीक। आइए अब कुछ स्पेशल बातें और डिस्कस करते हैं और साथ में जनरल प्रोविजन भी मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा। देखिए जितनी फाइनेंशियल लायबिलिटी इनिशियली हम कैसे रिकॉर्ड करेंगे सर, फेयर वैल्यू पे ट्रांजैक्शन कॉस्ट को माइनस कर देंगे। लेकिन अगर फाइनेंशियल लायबिलिटी सर डेरिवेटिव है या उसको लेके मेरा ऑब्जेक्टिव हेल्ड फॉर ट्रेडिंग है, तो उसके समय मैं क्या करूंगा सर, जो भी ट्रांजैक्शन कॉस्ट है उसे पीएनएल अकाउंट में लेके जाऊंगा, ठीक जी सर। सब्सिक्वेंटली सर जितनी फाइनेंशियल लायबिलिटी सर उसे मैं क्या करूंगा, एमोर्टाइज कॉस्ट के हिसाब से सर मेजर करूंगा। लेकिन सर पांच फाइनेंशियल लायबिलिटी ऐसी है जिसमें सर आप क्या करेंगे सर, एफईटीपीएल मेथड लगाएंगे। एक सर फाइनेंशियल लायबिलिटी जिसको आपने सर क्या कर रखा है, मेजर कर रखा है एफईटीपीएल पे, मतलब हेल्ड फॉर ट्रेडिंग रख रखा है, ठीक जी सर। सेकंड सर क्या होता है, मैं किसी फाइनेंशियल सेट को अगर अपने यहाँ से बुक्स में से सर सेल कर देता हूँ, ठीक, और सर सेल करने के बाद ना मेरी इन्वॉल्वमेंट रहती है। जैसे मान लो मैंने क्या किया, अपने डेटर भेज दिए किसी को और मैंने सामने वाली पार्टी को गारंटी दे दी कि अगर डेटर से कलेक्शन नहीं होगा तो मैं जिम्मेवार हूँ, ठीक, तो इसे बोलते हैं सर कॉन्टिन्यू इन्वॉल्वमेंट। तो सर कॉन्टिन्यू इन्वॉल्वमेंट जो मेरी फाइनेंशियल सेट के डी रिकॉग्निशन में होती है ना, तो सर वहां पे फाइनेंशियल लायबिलिटी का अमाउंट रिकॉर्ड होता है, तो उसे हम कैसे मेजर करते हैं, एफईटीपीएल पे, ठीक जी सर। सर मैंने ना सस्ते रेट पे लोन देने का कमिटमेंट कर लिया, अभी लोन दिया नहीं क्योंकि अगर मैं लोन दे दूंगा तो फाइनेंशियल सेट बन जाएगी, अभी लोन दिया नहीं लेकिन सस्ते रेट पे सर लोन देने का कमिटमेंट कर लिया। जैसे मान लो एग्जांपल के तौर पे सर मार्केट में रेट ऑफ इंटरेस्ट एट परसेंट है, मैंने सिक्स परसेंट के हिसाब से सर लोन देने का कमिटमेंट कर लिया, तो टू परसेंट का मेरे को नुकसान होगा, तो सर उतना amount sir financial liability measure होगी एट एफईटीपीएल, ठीक जी सर। सर जितनी भी आपकी वारंटी होती ना, आपकी गारंटी वारंटी सर वो आपकी I S thirty seven में कवर होती है, लेकिन फाइनेंशियल गारंटी को सर स्पेशली IFRS 9 में कवर किया गया है। और मैं आपको बता दूं फाइनेंशियल गारंटी सर हमेशा मेजर होती है एफईटीपीएल पे, ठीक, मतलब मैंने किसी बंदे के भी पे सर गारंटी दे दी, ठीक, जैसे मान लो बैंक ने क्या किया मिस्टर ए को लोन दे दिया और मैंने गारंटी दे दी कि मिस्टर ए पेमेंट नहीं करेगा तो मैं पेमेंट कर दूंगा, इसे फाइनेंशियल गारंटी बोलूंगा। Financial guarantee sir IFRS 9 में कवर है, मेजर होती है एफईटीपीएल पे, ठीक जी सर। सर क्या होता है बिजनेस कॉम्बिनेशन में ना, जब एक एंटिटी दूसरी एंटिटी का बिजनेस परचेज करती है तो सर वहां पे ना कॉन्टिजेंट कंसिडरेशन का कॉन्सेप्ट आता है, तो कॉन्टिजेंट कंसिडरेशन है सर वो हमेशा मेजर होता है एट एफईटीपीएल, ठीक जी सर। अगर एमोर्टाइज कॉस्ट मेथड लगेगा तो इंटरेस्ट एक्सपेंसेस आप कैसे रिकॉर्ड करेंगे सर, हम ईआईआर के बेस पे इंटरेस्ट एक्सपेंसेस रिकॉर्ड करेंगे, ठीक जी सर। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए इक्विटी का मतलब होता है आपका residual interest in the entity, ठीक, मतलब असेट में से लायबिलिटी माइनस कर देंगे तो इक्विटी बच जाएगा। अब फाइनेंशियल असेट समाप्त होगी, फाइनेंशियल लायबिलिटी समाप्त होगी, इक्विटी समाप्त होगी, ठीक जी सर। अब होता क्या है कि जो एंटिटी ना इंस्ट्रूमेंट को इशू करती है सर, वो कभी-कभी ऐसा इंस्ट्रूमेंट इशू करती है कि उस इंस्ट्रूमेंट में ना दो फीचर होते हैं, एक आपका डेट फीचर, एक आपका इक्विटी फीचर, ठीक जी सर। उसे हम बोलते हैं कंपाउंड फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट। क्या बोलते हैं, कंपाउंड फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट। सर एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो इशू करने वाले के लिए सर एक पार्ट उसका डेट है और एक पार्ट उसका इक्विटी है। अब कंपाउंड फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट की अकाउंटिंग कैसे करेंगे, कहता है सबसे पहले आप क्या करेंगे, इनिशियली ना सर जो भी कंपाउंड फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है उसे सर आप एलोकेट करेंगे डेट और इक्विटी में। कैसे एलोकेट करेंगे, जैसे मान लो सर अपने पास ना मैंने क्या किया, सिक्स परसेंट कन्वर्टेबल डिबेंचर इशू कर दिए डॉलर वन लाख के थ्री ईयर के लिए, ठीक जी सर। अब वो कहता है सर आपके पास प्रोसीड्स कितने आए, हमने कहा जी वन लाख प्रोसीड्स आई, ओके।
आपकी कॉन्ट्रेक्चुअल कैश फ्लो कितने हैं? हमने कहा जी थ्री ईयर के लिए सिक्स थाउजेंड जाएंगे, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, ये इक्विटी शेयर दे देंगे, ठीक है, fix number of equity share दे देंगे मान लो, ठीक। तो कहता है मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है अगर आप कन्वर्टेबल डिबेंचर इशू नहीं करते, नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर इशू करते, मतलब अगर आप लाइबिलिटी ही कंपोनेंट इशू करते, केवल लाइबिलिटी कंपोनेंट इशू करते, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है? हमने कहा जी नाइन परसेंट है। कहता है इन सब की पीवी कैलकुलेट कर लो, जो पीवी आएगी वो डेट इंस्ट्रूमेंट है, बैलेंस आपके लिए क्या बन जाएगा, इक्विटी इंस्ट्रूमेंट बन जाएगा, ठीक जी सर। सर जो डेट इंस्ट्रूमेंट है उसे फर्दर सर एमोर्टाइज कॉस्ट के हिसाब से मेंटेन करेंगे, और जो इक्विटी इंस्ट्रूमेंट है सर वो आपका एज इट इज बैलेंस रहेगा। हाँ, कन्वर्जन डेट पर सर आप क्या करेंगे सर, इक्विटी को इक्विटी शेयर कैपिटल में कन्वर्ट कर देंगे, जो डिफरेंस होगा सर वो आपका अदर इक्विटी में चला जाएगा, ठीक जी सर। चलिए, ये एक बेसिक कॉन्सेप्ट है सर कंपाउंड फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट का। लेकिन कभी कभी क्या होता है सर, जैसे मान लो एक तो क्या मैंडेटरी कन्वर्टेबल डिबेंचर, कभी कभी क्या होता है सर, डिबेंचर जो अपने इशू के कन्वर्टेबल है लेकिन वो ऑप्शनल है। ऑप्शनल का मतलब क्या है कि या तो ऑप्शन कंपनी के पास हो सकता है कंपनी या सर होल्डर के पास हो सकता है, ठीक जी सर। अगर ऑप्शन होल्डर के पास है तो हम हमेशा क्या मान के चलेंगे कि वो डिमांड फॉर कैश करेंगे। उसके इसमें हम लोग पता क्या करेंगे सर, ये जो वन लाख का अमाउंट था ना सर, ये भी मान के चलेंगे कि हमें रीपे करना पड़ेगा, और इसकी जो प्रेजेंट वैल्यू आएगी सर वो अपने लिए डेट बन जाएगा, बैलेंस अपने लिए क्या बन जाएगा, इक्विटी बन जाएगा, ठीक जी सर। अगर ऑप्शन सर कंपनी के पास है तो हम हमेशा मान के चलेंगे कंपनी क्या करेगी, पेमेंट के लिए डिनाई कर देगी, मतलब हम वन लाख की जो पेमेंट है इसे कंसिडर नहीं करेंगे। इनिशियल डेट पर सर जब हम लोग क्या करेंगे, डेट का अमाउंट कैलकुलेट करेंगे। एक बात का हमेशा ध्यान रखें, अगर कंपनी के पास कोई ऐसी पावर नहीं कि वो पेमेंट को डिनाई कर पाए तो सर उसके लिए फाइनेंशियल लायबिलिटी ही मानी जाती है, ठीक जी सर। चलिए देखिए क्या होता है सर, जब हम लोग ना डेट इशू करते हैं, इक्विटी इशू करते हैं, तो सर ट्रांजैक्शन कॉस्ट आ जाती है। एग्जांपल के तौर पे सर मैंने क्या किया, वन लाख डॉलर के डिबेंचर इशू किए और थ्री थाउजेंड डॉलर की सर क्या होगी, ट्रांजैक्शन कॉस्ट आ गई, तो मैं उसमें से माइनस कर दूंगा, बात डिस्कस हो चुकी है, ठीक जी सर। सर मैंने क्या किया, वन लाख डॉलर के वन लाख डॉलर की फेस वैल्यू के सर जो इक्विटी शेयर है मान लो टू फिफ्टी पे इशू करती है और टू थाउजेंड से सर ट्रांजैक्शन कॉस्ट आ गई, तो हम लोग क्या करेंगे सर, वन लाख फेस वैल्यू में चला जाएगा, वन फोर्टी एट से सिक्योरिटी प्रीमियम में जाएगा, क्योंकि टू थाउजेंड सर क्या है प्रोसीड्स के साथ एडजस्ट हो जाएगा, ठीक जी सर। चलिए सर, फाइनेंशियल एसेट को हम डी रिकॉग्नाइज कब करेंगे? कहता सर फाइनेंशियल एसेट को हम लोग डी रिकॉग्नाइज करेंगे या तो सर जो फाइनेंशियल एसेट है हमने उसे बेच दिया, या जो कॉन्ट्रेक्चुअल कैश फ्लो हमें रिसीव होने थे उसका जो राइट है सर वो एक्सपायर हो गया, ठीक जी सर। तो सर हम लोग क्या करेंगे, फाइनेंशियल एसेट को डी रिकॉग्नाइज कर देंगे। अब फाइनेंशियल एसेट को डी रिकॉग्नाइज कैसे करेंगे सर, इसके लिए एक प्रोसेस फॉलो होता है जिसको हम फैक्टरिंग बोलते हैं, ठीक जी सर। फैक्टरिंग सर एक ऐसी प्रोसेस है सर जिसको हम यूज करते हैं फाइनेंशियल एसेट को डी रिकॉग्नाइज करने के लिए, ठीक जी सर। अब सर जो फाइनेंशियल एसेट डी रिकॉग्नाइज होती है ना वो दो टाइप से होती है सर, एक आपका होता है विद रिकोर्स, एक होता है विदाउट रिकोर्स। विदाउट रिकोर्स का मतलब है कि मेरी कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं होती सर। आइए एग्जांपल से इस कॉन्सेप्ट को समझाता हूँ। मेरे पास सर क्या है, फाइनेंशियल एसेट है डॉलर वन लाख के, मैंने क्या किया सर, इसे मिस्टर ए को बेच दिया डॉलर नाइनटी एट थाउजेंड में। मिस्टर ए ने बोला कि कल को ये अमाउंट सामने वाली पार्टी से अगर मैं रिसीव नहीं कर पाया, रिकवर नहीं कर पाया, तो किसकी जिम्मेवारी? मैंने कहा मेरी जिम्मेवारी है। इसे बोलेंगे सर विद रिकोर्स, ठीक जी सर। मैंने कहा मेरी कोई जिम्मेवारी नहीं, आपको ही क्या करना है, पैसा कलेक्ट करना, तो इसे बोलेंगे विदाउट रिकोर्स, ठीक। अगर विदाउट रिकोर्स है जो आपका डील हुई है वो विदाउट रिकोर्स हुई है, मतलब आपकी कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं, तो उस केस में मैं क्या करूंगा, इस 1 लाख के अमाउंट को डी रिकॉग्नाइज कर दूंगा और जो प्रोसीड्स आएगी सर उसे मैं डेबिट कर दूंगा, डिफरेंस सर अपना पीएनएल अकाउंट में चला जाएगा। ठीक जी सर। चलिए मैंने क्या किया सर, 1 लाख डॉलर के फाइनेंशियल एसेट बेच दी और मैंने सामने वाली पार्टी को बोल दिया कि अगर रिकवरी नहीं तो मेरी जिम्मेवारी है, अगर रिकवरी नहीं हुई तो मेरी जिम्मेवारी से हम बोलते हैं विद रिकोर्स। सर इस केस में मैं पता क्या करूंगा सर, जो भी मेरे पास प्रोसीड्स आएगी उसे लोन दिखाऊंगा। ठीक जी सर। सर इसे बुक्स में से डी रिकॉग्नाइज नहीं करूंगा सर, जो मेरे पास प्रोसीड्स आएगी उसे मैं फाइनेंशियल लायबिलिटी दिखाऊंगा और सर उसके ऊपर इंटरेस्ट एक्सपेंसेस वगैरह रिकॉर्ड करूंगा, जैसे सर हम लोग क्या करते हैं एमोर्टाइज कॉस्ट में उसे सर दिखाते हैं। ठीक जी सर। चलिए फाइनेंशियल लायबिलिटी को डी रिकॉग्नाइज कब करेंगे सर, जब सर कॉन्ट्रेक्चुअल कैश फ्लो जो पे करने की ऑब्लिगेशन है वो एक्सपायर हो जाएगी या हमने उसे सर सेटल कर लिया है, डिफरेंस सर कहाँ जाएगा पीएनएल अकाउंट में। ठीक, डेरिवेटिव की बात हो चुकी थी। देखिए क्या फाइनेंशियल असेट और फाइनेंशियल लायबिलिटी को मैं ऑफसेट कर सकता हूँ, मींस ये ना मेरी स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन है। अब यहाँ पे सर एक पार्टी से मैंने पैसे लेने हैं और एक पार्टी को पैसे देने हैं, ये फाइनेंशियल असेट है और ये फाइनेंशियल लायबिलिटी है। क्या मैं इन दोनों को नेट कर सकता हूँ? कहते हैं आप ना नेट कर सकते हैं अगर दो कंडीशन पूरी हो। पहली कंडीशन सर आपके पास ना लीगली एनफोर्सेबल राइट है कि आप इन्हें सेटल कर सकते हैं। ठीक, और जनरली सर क्या होता है, लीगली एनफोर्सेबल राइट तभी आते हैं जब सेम पार्टी से हमें पैसे लेने और सेम पार्टी को पैसे देना हो। ठीक जी सर। सेकंड वो ये कह रहा है कि जो मेरी इंटेंशन है ना इसे नेट सेटल करने की है, या फिर सर मैं क्या करूँगा साइमल्टेनियसली एक जो फाइनेंशियल एसेट है वहां से पैसे रिसीव करूंगा और जो फाइनेंशियल लायबिलिटी वहां पे पैसे पे करूंगा, मतलब एक टाइम पे सर पेमेंट आएगी और पेमेंट जाएगी। ठीक जी सर। चलिए आगे बढ़ते हैं। सर ias 32 जो है फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट का, ये सर ऑल फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट पे अप्लाई होगा एक्सेप्ट सर अगर इन्वेस्टमेंट है किसमें, सब्सिडरी में, ज्वाइंट वेंचर में, एसोसिएट में, तो सर उस केस में सर आपका ias 32 नहीं लगेगा। ठीक, हालांकि वहां पे एक ऑप्शन होता है, हम चाहे तो सर वहां पे IFRS 9 लगा सकते हैं, वो बात मैं आपके साथ कंसोलिडेशन के चैप्टर में डिस्कस करूंगा। ठीक जी सर। सर अगर पेंशन या इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट है सर, आपका कॉन्ट्रैक्ट है कॉन्टिजेंट कंसिडरेशन का इन बिजनेस कॉम्बिनेशन। ठीक जी सर। सर आपका कॉन्ट्रैक्ट एंड ऑब्लिगेशन है under share based payment transaction, जब आप एम्प्लॉय को या अदर पार्टी को क्या करते हैं अपने शेयर या ग्रुप कंपनी के शेयर देते हैं, या सर कैश में सेटलमेंट होती है और जो कैश में सेटलमेंट है उसका बेस जो होता है सर वो आपका fair value of the share of the company या ग्रुप कंपनी के शेयर की फेयर वैल्यू होती है। ठीक जी सर। ये सर आपका IFRS 2 में डिस्कस होता है। सर इंपेयरमेंट जो है ias 36 में कवर है, लेकिन फाइनेंशियल असेट का जो इंपेयरमेंट है सर वो इसी IFRS में कवर है। ठीक जी सर। हालांकि मैं आपको बता दूं investment in subsidiary, investment in joint venture and investment in आपका एसोसिएट, सर उसका इंपेयरमेंट भी आपका ias 36 में ही कवर है। ठीक जी सर। चलिए बात कर लेते हैं इंपेयरमेंट ऑफ फाइनेंशियल असेट की। देखिए कहते हैं जो फाइनेंशियल असेट है उसका इंपेयरमेंट सर IFRS 9 में कवर है। Financial asset sir that is measured at amortise cost, FVTOCI, lease receivable, आपका कॉन्ट्रैक्ट असेट और loan commitment and financial guarantee. ठीक जी सर।
सर इंपेयरमेंट ना दो टाइप से निकलता है, या तो आपका life time expected credit loss या आपका 12 मंथ एक्सपेक्टेड क्रेडिट लॉस। मैं आपको बता दूं एग्जाम में सर अगर प्रैक्टिकल क्वेश्चन आता है वो 12 मंथ बोलता है तो आपने 12 मंथ के हिसाब से कैलकुलेट करना, लाइफ टाइम बोलता है लाइफ टाइम के हिसाब से कैलकुलेट करना, ठीक जी सर। सर हम लोग क्या करेंगे सर, अगर मेरे पास <clears throat> ट्रेड रिसीवेबल है, लीज रिसीवेबल है या कॉन्ट्रैक्ट असेट है या सर अनदर फाइनेंशियल असेट जिसमें क्रेडिट रिस्क सर क्या हो गया, इंक्रीज हो गया सिग्निफिकेंटली ना, तो वहां पे मैं क्या करूंगा, life time expected credit loss लगाऊंगा। अदरवाइज सर क्या करूंगा, 12 month expected credit loss method लगाऊंगा, ठीक जी सर। क्रेडिट रिस्क का मतलब होता है एक पार्टी अगर अपनी ऑब्लिगेशन पूरी नहीं करेगी तो दूसरी पार्टी को फाइनेंशियल लॉस हो जाएगा, ठीक जी सर। सर हम लोग इंपेयरमेंट ना इनिशियल डेट से कैलकुलेट करते हैं। सर ये मैंने IFRS के नाम दे रखे हैं, ias 32 का नाम है सर आपका फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट प्रेजेंटेशन, इसमें सर डेफिनेशन वगैरह आती है। Financial instrument sir IFRS 9 sir यहाँ पे आपका रिकॉग्निशन मेजरमेंट के प्रिंसिपल है। IFRS 7 में सर आपके डिस्क्लोजर की बात होती है, ठीक। चलिए इसी के साथ अपना फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट के चैप्टर का रिवीजन समाप्त होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, all the best, God bless you.